कि अमोनियम वाले उर्वरक मृदा में अम्लीय प्रभाव क्यों डालते हैं, बाकी क्षारीय प्रभाव क्यों नहीं डाला? अमोनियम वाला उर्वरक क्षारीय प्रभाव भी डाल सकता है, अम्लीय ही क्यों डाला? तो इसके पीछे क्या होता है, जैसे एक एग्जाम्पल ले ले, कोई भी एक फर्टिलाइजर का एग्जाम्पल लेते हैं जैसे अपन, तो एक एग्जाम्पल है अमोनियम सल्फेट का, N H four two S O four, ammonium sulphate है। आप अमोनियम वाला उर्वरक मृदा में डालोगे तो सबसे पहला काम होगा उसमें अमोनियम में टूट जाएगा, और दूसरी जो भी उसके साथ जुड़ा हुआ है, जैसे इस उर्वरक में अमोनियम के साथ कौन जुड़ा हुआ है, सल्फेट, तो अमोनियम अलग सल्फेट अलग। पौधे सल्फर को किस रूप में लेना पसंद करते हैं, सल्फेट के रूप में लेना पसंद करते हैं। पौधे नाइट्रोजन को अमोनियम के रूप में लेना पसंद करते हैं, चावल, चाय, आलू और गन्ना। बाकी सभी पादप किस रूप में लेना पसंद करते हैं, नाइट्रेट के रूप में लेना पसंद करते हैं। किस रूप में लेना पसंद करते हैं, नाइट्रेट के रूप में लेना पसंद करते हैं। तो अमोनियम नाइट्रोजन का क्या होगा, नाइट्रेट नाइट्रोजन में परिवर्तन होगा, और अमोनियम नाइट्रोजन का नाइट्रेट नाइट्रोजन में परिवर्तन होना कहलाता है नाइट्रीकरण। इस क्रिया को क्या कहते हैं, नाइट्रीकरण कहते हैं। अमोनियम नाइट्रोजन का नाइट्रेट नाइट्रोजन में कन्वर्जन होना नाइट्रीकरण कहलाता है, नाइट्रिफिकेशन कहलाता है, जो कि दो स्टेप में कंप्लीट होती है, step A, step B. Step A में क्या होता है, अमोनियम से सबसे पहले बनता है नाइट्राइट NO2 minus, और फिर नाइट्राइट से क्या बनता है, नाइट्रेट। अब यहाँ पे एक बैक्टीरिया काम आता है नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोमोनास, और बी से क्या आ जाएगा, नाइट्रोबैक्टर। तो ये भी क्वेश्चन पूछते हैं, नाइट्रोबैक्टर, ये भी क्वेश्चन पूछते हैं, अमोनियम से नाइट्राइट में परिवर्तन किस जीवाणु की उपस्थिति में होता है, नाइट्रोसोमोनास, और नाइट्राइट से नाइट्रेट किसकी उपस्थिति में, नाइट्रोबैक्टर। तो आप मुझे ये बताइए, यहाँ पर NH4 plus था, यहाँ पे NO2 बची बनी, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या निकला, H plus निकला मृदा में। यहाँ NH4 plus से जब NO2 बनी तो हाइड्रोजन आयन मृदा में निकल गया, और हाइड्रोजन आयन अगर मृदा में निकलता है तो मृदा कैसी बनती है, अम्लीय मृदा बनती है। इसीलिए अपन ने ये कहा कि जब भी अपन अमोनियम वाला उर्वरक मृदा में डालेंगे तो नाइट्रीकरण की क्रिया होगी, और नाइट्रीकरण की क्रिया होगी तो मृदा को हाइड्रोजन आयन मिलेगा, और हाइड्रोजन आयन मिलेगा तो मृदा अम्लीय होगी।